नमस्कार, आप देख रहे हैं कच्चा चिट्ठा और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। विपक्षी पार्टियों में हाहाकार मचा हुआ है क्योंकि पीएम मोदी को हराने के लिए विपक्षी गठबंधन तो बना लिया, लेकिन अब गठबंधन से धीरे-धीरे सबका मोह भंग होता हुआ नजर आ रहा है और विपक्ष में पार्टियां धीरे-धीरे कम होने की स्थिति में आ गई हैं। अब विपक्षी गठबंधन में मारधाड़ तक की नौबत आ गई है और कोई भी समझौता करने को तैयार नहीं है। सभी पार्टियों के नेता अपनी शर्तों पर चुनाव में उतरने को लेकर अड़े हुए हैं, जिसके बाद अब एक ऐसी खबर सामने आई है जिसने सभी के होश उड़ा दिए हैं। खबर में धमाकेदार खुलासा करेंगे और इसी का पूरा कच्चा चिट्ठा खोलेंगे कि कैसे विपक्षी पार्टियों ने अपने हाथों ही अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने का काम किया है।
विपक्षी गठबंधन में सीटों पर रार, कांग्रेस ने बिगाड़ा विपक्ष का खेल, JDU का कांग्रेस से नहीं मिल रहा मन, नए सियासी बखेड़े से मचा हड़कंप।
लोकसभा चुनाव की तैयारियां अब तेज हो चुकी हैं। बिहार में भी चुनाव मैदान में उतरने वाले तमाम दल भी इसमें पीछे नहीं हैं। राजद भी अपनी तैयारियों को आगे बढ़ा रहा है। Lalu Yadav ने बिहार की सभी 40 सीटों पर इंडिया की जीत का दावा किया है। राजद की तैयारी बिहार में 17 सीटों पर अपने उम्मीदवारों को उतारने की है। चर्चा है कि राजद जदयू जैसे दो प्रमुख दल 17-17 सीट, जबकि कांग्रेस 4 और वाम दल 2 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। हालांकि इस विषय पर आधिकारिक तौर पर कोई बयान सामने नहीं आया है। वहीं जदयू नेता KC Tyagi ने Seat Sharing पर मीडिया से खुलकर बात की है। उन्होंने कहा कि बिहार में जदयू और राजद मिलकर बीजेपी का मुकाबला करने की स्थिति में है। सीट बंटवारे को लेकर कोई समस्या नहीं है। हमने 16 सीटें जीती थी, हम वहां समझौता नहीं करेंगे। त्यागी ने यह भी कहा कि जदयू इंडिया गठबंधन का संस्थापक सदस्य है। आगामी चुनाव को लेकर भाजपा की तैयारियों में हम चिंतित हैं। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन के संगठनात्मक ढांचे से लेकर उम्मीदवारों के चयन और संयुक्त सभाओं के ना होने से भी हम चिंतित हैं। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि ये जल्द दुरुस्त हो। इसके अलावा कांग्रेस के कंफ्यूजन को लेकर उन्होंने कहा कि कांग्रेस जहां बड़ी पार्टी है या जिस राज्य में उसकी स्थिति ठीक है वहां उसकी किसी के साथ Seat Sharing नहीं है, लेकिन जिस राज्य में उसकी ताकत कम है वहां उसका अधिक सीट मांगना अव्यवहारिक काम है। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस को केवल अपनी चिंता है, हमें इंडी गठबंधन की चिंता है। JDU नेता KC Tyagi के बयान पर राजद सांसद Manoj Jha ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन को हर पार्टी चाहेगी कि सब कुछ तेज गति से हो, ऐसे में ये मत कहिए कि जदयू गुस्से में है। उन्होंने कहा कि हमारी भी यही चिंता है और ये गठबंधन के हर दल की चिंता है। सभी दलों की एक ही चिंता है कि बेहतर समाधान कैसे दिया जा सकता है।
देरी को ध्यान में रखते हुए अब जल्द से जल्द फैसले किए जाएंगे। वहीं दूसरे लोकसभा चुनाव 2024 में भले ही विपक्षी दल INDIA Alliance के बैनर तले लड़ना चाहते हैं, मगर सीट बंटवारे को लेकर उनकी लड़ाई अलग-अलग राज्यों में सामने आ रही है। पश्चिम बंगाल में इंडिया के घटक दलों की सीट बंटवारे पर सहमति नहीं बन पा रही है। कांग्रेस का कहना है कि वो उत्तर बंगाल में राहुल गांधी की यात्रा के बाद ही टीएमसी के सामने सीटों की डिमांड रखेंगे। हालांकि टीएमसी इस बात पर अड़ी है कि वो कांग्रेस को मौजूदा दो सीटों से ज्यादा नहीं देगी। ऐसे में दोनों पार्टियों के आला नेताओं के बीच जुबानी जंग तेज हो गई है। INDIA Alliance कितनी भी इस बात पर पर्दा डाले कि उनकी पार्टियों के बीच सब ठीक है, इस तरह लोकसभा चुनाव से पहले घटक दलों का आपसी कहल समय-समय पर बाहर आने लगा है।
पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस यानी टीएमसी और लेफ्ट विपक्षी गठबंधन का हिस्सा होने के बावजूद एक दूसरे के साथ कोई समझौता नहीं चाहते हैं और कांग्रेस को इनमें से किसी एक को चुनना होगा। टीएमसी नेताओं और कांग्रेस प्रदेश प्रमुख अधीर रंजन चौधरी के हालिया बयान के बाद राज्य में टीएमसी और कांग्रेस के बीच में संभावित साझेदारी के लिए अच्छे संकेत नहीं है। मुर्शिदाबाद में पत्रकारों को संबोधित करते हुए बंगाल कांग्रेस अध्यक्ष ने कहा है कि ममता बनर्जी की असली मंशा सामने आ गई है। वो कह रहे हैं कि वो पश्चिम बंगाल में कांग्रेस को दो सीटें देंगे, उन सीटों पर पहले से ही कांग्रेस के सांसद हैं।
वे हमें क्या नया दे रहे हैं? हमने ममता बनर्जी और भाजपा को हराकर ये दोनों सीटें जीती। वे हम पर कौन सा उपकार कर रहे हैं? उन पर कौन भरोसा करेगा? उन्होंने कहा, ये ममता ही है जिन्हें कांग्रेस की जीत की जरूरत है। कांग्रेस लड़ सकती है और अपने दम पर अधिक सीटें जीतने में समक्ष है। हम दिखाएंगे, हम इन दोनों सीटों के लिए ममता की दया की जरूरत नहीं है। एक अन्य वरिष्ठ टीएमसी नेता ने इस मुद्दे पर नाम ना छापने की शर्त पर कहा कि पार्टी पश्चिम बंगाल में गठबंधन के लिए तैयार है, लेकिन जरूरत पड़ने पर अकेले चुनाव लड़ने के लिए भी तैयार है। चर्चा से जुड़े कई नेताओं ने पुष्टि की कि टीएमसी राज्य की 42 लोकसभा सीटों में से चार को कांग्रेस के लिए छोड़ने पर विचार कर रही है। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में जिन दो सीटों पर कांग्रेस का कब्जा है, वे संसदीय क्षेत्र मुस्लिम बहुल्य है। 1999 से बंगाल कांग्रेस अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी मुर्शिदाबाद जिले के बरहामपुर सीट से जीत कराते रहे हैं, जहां 2011 की जनगणना के मुताबिक बंगाल की सबसे अधिक मुस्लिम आबादी छियासठ दशमलव दो आठ प्रतिशत निवास करती है। निकटवर्ती मालदा जिले में कांग्रेस सांसद अबू हासेम खान चौधरी से जीत दर्ज की है। ये संसदीय क्षेत्र बंगाल की दूसरी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वाला इलाका है, जहां इक्यावन दशमलव दो सात प्रतिशत मुस्लिम निवास करते हैं। टीएमसी पहले भी दोनों सीटों पर उम्मीदवार उतार कर अपना भाग्य आजमा चुकी है। इन दोनों क्षेत्रों में कांग्रेस के वोट प्रतिशत में धीरे-धीरे गिरावट आई, मगर टीएमसी के हाथ विजय नहीं लगी।
सबसे ज्यादा मुसीबत और चुनौती कांग्रेस के सामने है। उसे नॉर्थ से लेकर साउथ तक Seat Sharing पर माथापच्ची और सहमति बनाने में अब तक सफलता नहीं मिली है। कांग्रेस नेतृत्व ने राज्य इकाइयों से कहा कि पार्टी आगामी लोकसभा चुनाव में 255 सीट पर फोकस करेगी, यानी इन सीटों पर वो चुनाव लड़ने का इरादा बना चुकी है और वो इसे जीतने योग्य मानती है। हालांकि ये सीटों की संख्या 2019 के आम चुनाव की तुलना में कम है। कांग्रेस ने इन सीटों को जीतने की संभावना की श्रेणी में रखा है। कांग्रेस जल्द ही लोकसभा चुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों की पहली सूची भी जारी करेगी। उसने राज्यों से ये प्रतिक्रिया तुरंत शुरू करने को कहा है। पार्टी इस सप्ताह इस प्रैक्टिस के हिस्से के रूप में प्रत्येक राज्य के लिए स्क्रीनिंग कमिटीज भी बनाएगी। कांग्रेस ने ये भी कहा कि इंडिया ब्लॉक के सहयोगियों के साथ Seat Sharing पर तुरंत बातचीत शुरू करेंगे। सहमति बनाने के लिए कांग्रेस की 5 सदस्यीय नेशनल अलायंस कमेटी को जिम्मेदारी दी गई है। वो बातचीत करके फॉर्मूला फाइनल करेगी। फिलहाल कांग्रेस ने प्रत्येक राज्य के आधार पर सहयोगी पार्टियों के साथ बातचीत करने का फैसला किया है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो कांग्रेस दिल्ली और पंजाब को लेकर आपके साथ बातचीत करेगी। आपने अब गुजरात और हरियाणा में भी हिस्सेदारी मांगने की तैयारी कर ली है। इस बात के संकेत भी मिल रहे हैं। केजरीवाल 3 दिन के दौरे पर 6 जनवरी को गुजरात जा रहे हैं। वे वहां चुनावी तैयारी की भी समीक्षा करेंगे। इसी तरह आपने हरियाणा में भी संगठन खड़ा किया है। इन राज्यों में भी केजरीवाल की पार्टी अपना कुछ प्रभाव होने का दावा करती है। यही मामला वामपंथियों और अन्य पार्टियों को लेकर भी है जो इंडिया ब्लॉक में शामिल हैं और एक से ज्यादा राज्यों में चुनाव लड़ना चाहती हैं। आपने भले ही ये संकेत दिया है कि वो पंजाब में कांग्रेस के साथ Seat Sharing के लिए तैयार है, लेकिन ये इतना आसान नहीं है। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने हाल ही में एक थी कांग्रेस कहकर तंज कसा था। उससे पहले खुद आप संयोजक अरविंद केजरीवाल ने पंजाब की सभी 13 सीटों पर दावेदारी की थी। इसी तरह पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी ने कांग्रेस को सिर्फ 2 सीटें ऑफर किए जाने के संकेत दिए हैं। वहीं सपा अध्यक्ष पहले से ही साफ करते आ रहे हैं कि वो यूपी में खुद बड़े भाई की भूमिका में रहेंगे। यूपी में समाजवादी पार्टी ने संकेत दिया था कि वो 65 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। कांग्रेस और आरएलडी के लिए सिर्फ 15 सीटें छोड़ेंगे। बिहार में राजद और जदयू का प्रभाव है, भले कांग्रेस महागठबंधन का हिस्सा है। महाराष्ट्र में उद्धव गुट के साथ खींचतान भी पिछले हफ्ते सुर्खियां बटोर चुकी है, लेकिन एक बार फिर से विपक्षी पार्टियों में कलह खुल के सामने आ गया है और देखना होगा कि क्या लोकसभा चुनाव तक ये गठबंधन टिक पाता है या फिर नहीं। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।